फाइन स्टूडेंट, तो आज की क्लास में हम लोग तीन टॉपिक करेंगे, तीन टॉपिक कवर करेंगे EDITORIALS में। पहला जो टॉपिक है, चाइना तो कंटिनेंटल फ्रंट पे तो हमें चैलेंज करता ही है, साथ में साथ साथ वो मैरीटाइम थिएटर पे भी हमें चैलेंज कर रहा है। वही स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स, जिबौती से लेके कैप्यू पोर्ट है ना, नीचे हम्बनटोटा और मालदीव के साथ क्या रिलेशन है ये भी जानते हो तुम लोग। तो चाइना दो, दोनों ही फ्रंट से, चाहे वो कंटिनेंटल फ्रंट हो चाहे वो मैरीटाइम फ्रंट हो, दोनों ही फ्रंट से इंडिया को घेरने में लगा हुआ है। तो चलो हम समझते हैं कि एलएसी हमारा अपना मामला है, नहीं एलएसी जो आपका लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है वो अपना मामला है, दो कंट्री का मामला है। मगर जो इंडियन ओशन रीजन है उसमें तो इंडिया को लाइक माइंडेड कंट्री के साथ काम करना पड़ेगा। अब जहाँ तक सवाल है क्वाड का, तो क्वाड तो ऑन द पेपर बस है और नीचे तुमको उस तरह का एक्सरसाइज ही नहीं नजर आएगा। और यहाँ दिन प्रतिदिन चाइना अपना पूरी तरीके से बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के अंतर्गत पूरा फैला रहा है अपना वर्चस्व। तो ऐसे केस में इंडिया जो कि सबसे इंपॉर्टेंट कंट्री है इंडियन ओशन का, यदि वो चुपचाप खामोश रहेगा तो नहीं चलने वाला है, समझे ना। तो वही सेंस है इस एडिटोरियल में पूरा इंटरनेशनल रिलेशन। 27 देखो, मैंने कहा था ना कि आएगा ये current affairs में, current affairs में आया था ना, कहा था ना मैंने EDITORIALS में आएगा ये। तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर अंतर्गत ही तुम्हारा एफ सी आर ए वगैरह आता है, है ना, फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट, जो कि पहले 1976 में बना, फिर 2010 में बना, फिर अमेंडमेंट हुआ 2020 में। तो देखो अभी दो बहुत इंपॉर्टेंट जो संस्था है उसका एफ सी आर ए लाइसेंस जो है रद्द कर दिया गया। तो इस चीज़ को लेकर बवाल मच गया कि जो एन जी ओज है उसका एफ सी आर ए लाइसेंस क्यों कट रहा है, क्यों कैंसिल हो रहा है, क्या इसके पीछे लॉजिक है। सुप्रीम कोर्ट का 2022 में जजमेंट आया था, उसने क्या कहा था सुप्रीम कोर्ट ने, तो वो सभी चीज़ समझना हमें बहुत इंपॉर्टेंट EDITORIALS है, क्योंकि तुम लोग देखोगे जी, जी एस पेपर 2 में देखोगे तो वहाँ पे N G O, civil society, self help groups वहाँ पे है सिलेबस में। एंड थर्ड वन देखो, हम जानते हैं कि हमारा जो अप्रोच है क्लाइमेट का वो क्वालिटेटिव टर्म्स वाला है, सॉरी क्वांटिटेटिव टर्म्स वाला, जिसमें हम 20 से लेकर 25 सेंटीमीटर तक ही रेनफॉल को प्रिडिक्ट कर पाते हैं। इसलिए इससे पहले एक प्रीवियस एडिटोरियल आया जिसमें कहा गया था कि असेंबल मॉडल को अपनाना चाहिए। याद करो, याद है ना सभी तुम लोग को, असेंबल मॉडल को अडॉप्ट करना चाहिए। तो लगभग मुद्दा सेम ही मुद्दा यहाँ पे आया, बट दूसरे दृष्टिकोण से आया है कि अब हमें जो क्लाइमेट का <clears throat> जो क्लाइमेट का जो रेजिलियंस, यानी क्लाइमेट में कितना हम लोग बर्दाश्त कर सकते हैं, क्लाइमेट को कितना अडॉप्ट कर सकते हैं, उसके लिए ज़रूरी है कि रीजन स्पेसिफिक प्लानिंग करें। अब डिस्ट्रिक्ट के अंदर भी थोड़ा छोटा, जैसे डिस्ट्रिक्ट भी बहुत बड़ा है, जैसे मान लो कि हम लोग किस डिस्ट्रिक्ट से, बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट में है ना, बेगूसराय भी तो बड़ा है, एक जगह पर रेनफॉल होगा, जरूरी नहीं कि दूसरी जगह पर रेनफॉल हो।
तो स्पेसिफिक प्लानिंग करना बहुत ज़रूरी है। और उसी पे हम देखेंगे ये जो 40 इयर्स का जो डेटा है, क्या है डेटा में कित, किस तरह का वेरिएशंस आया है। तो बहुत ही एक तरह से बहुत ही सुंदर EDITORIALS, बहुत ही ज़्यादा डेटा है इसमें, तो समझने वाला चीज़ है स्टूडेंट, समझे ना। तो ये तीन टॉपिक को हम लोग कवर करेंगे। चलो बढ़ते हैं आगे। <clears throat> 26, India faces challenges on both continental front and maritime theatre. Maritime theatre समझते हो ना, इंडियन ओशन रीजन, और कंटिनेंटल फ्रंट समझ रहे हो, LAC, line of actual control. तो ये GS paper 2, international relation, India and its neighbourhood relation, ये हिंदू पेपर में आया था 24 जनवरी को। तो देखो मामला क्या है। हाँ, अब यहाँ पे देखो जो चाइना का जो आर्मी है, जो चाइना का वारशिप है, सबमरीन है, वो लगातार बढ़ते चला गया है। और वो बढ़ने का मतलब क्या है कि जिस जिस क्षेत्र में रहेगा वहाँ पे वर्चस्व कायम करेगा वो। जैसे हम जानते हैं कि साउथ चाइना सी में चाइना क्या करके रखा है, तो देखो वही बताया, बताया गया कि पीपल लिबरेशन आर्मी नेवी, यानी कि चाइना का जो नेवी है, समझे, उसका इच्छा है कि हम बहुत तेज़ी से इंडियन ओशन रीजन में हम अपना प्रेजेंस को बहुत तेज़ी से बढ़ाएँ। देखो अभी तक वहाँ बताया गया लगभग 370 शिप्स है, हाँ, सबमरीन्स है, 140 से अधिक उसके पास सरफेस कॉम्बेटेंट है, हाँ, कॉम्बेटेंट्स है, मतलब लड़ने वाला जो हथियार है, लड़ने वाला जो वेपन्स है उसके पास। और आने वाले समय में 2030 में ये आंकड़ा तुम्हारा 430 से ऊपर चला जाएगा, समझा, जहाँ की जबकि इंडियन नेवी के पास मात्र अभी 132 वारशिप्स है। तो हमारे कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा ही वारशिप है चाइना में, समझे ना। तो उसको टैकल करने के लिए, उसको काउंटर करने के लिए ज़रूरी है कि भारत भी बहुत तेज़ी से अपना वारशिप सबमरीन पे काम करे। आगे देखो, पिछले look at the development during the previous 5-6 years, 5-6 साल में क्या-क्या नहीं हुआ। हाँ, अभी देखो चाइना का प्रेजेंस जिबौती में भी है, वहाँ पर मिलिट्री बेस है कि नहीं है बताओ, है ना। CPEC, China Pakistan economic corridor, हाँ, उसके अंतर्गत तो पाकिस्तान का ग्वादर पोर्ट पे, ग्वादर पोर्ट पे भी कंट्रोल है चाइना का। याद करो श्रीलंका, श्रीलंका का जो हम्बनटोटा है 99 इयर्स के लिए लीज में दे दिया गया चाइना को। देख रहे हो प्रेजेंस कहाँ कहाँ बढ़ रहा है। म्यांमार में जो रखीन स्टेट है वहाँ पे कैप्यू पोर्ट है, और अभी तुम्हारा एनाल पोर्ट भी खोलने का बात है, जिससे अरबियन सी और गल्फ ऑफ थाईलैंड कनेक्ट होगा, इस पर भी बात चल रहा है। तो हमारा, हमको तो डर हो जाएगा फिर। अंडमान निकोबार के बगल में आ, कैनाल क्रा अना कैनाल करके है तुम्हारा एक कैनाल है, वो आर्टिफिशियल कैनाल क्रिएट किया जाएगा जो गल्फ ऑफ थाईलैंड और तुम्हारा अंडमान सी को कनेक्ट करेगा।
और हम ये भी जानते हैं कि चाइना तो जानते हो आर्टिफिशियल आइलैंड्स बना रहा है मालदीव्स में, और चाइना अभी खुद मालदीव्स का जो प्रेसिडेंट है, है ना, मिस्टर मुइज़्ज़ू, वो गया था ना वहाँ पे, पाँच छः दिन रह के आया है, और वो बोला है कि हमको बहुत ज़्यादा ही इन्वेस्टमेंट चाहिए बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के अंदर। तो रिलेशन उस तरफ जा रहा है, है ना, और इंडिया की तरफ टेंशन हो रहा है। तो तीसरा नंबर देखो, ये सीशेल्स जो कि सॉवरेन कंट्री है, एक कंट्री है इंडियन ओशन रीजन में, जानते हो बच्चे लोग, मॉरिशस के अगल बगल है, सॉरी हाँ मॉरिशस के आसपास है, माडागास्कर के जो आसपास है, वहाँ पे भी चाइना इन्वेस्टमेंट करना चाहता है अपना ही। इसने मिलिट्री बेस बनाया है कंबोडिया में भी। कमरोस जो तुम्हारा एक आइलैंड कंट्री है वो भी तुम्हारा चाइना का क्लब में ज्वाइन करना चाहता है। तो समझ रहे हो ना, बहुत सारे कंट्री चाइना को सपोर्ट दिए जा रहा है। तो ऐसे में इंडिया अलग थलग पड़ जाएगा। और इसका देखो मिलिट्री प्रेजेंस देखो कहाँ कहाँ नहीं है। जिबौती, जिबौती में है इसका, कैपी पोर्ट म्यांमार में है, हम्बनटोटा में है, मालदीव्स में है। अभी इधर कनाल खुल रहा है तुम्हारा इंडो अंडमान सी इसको कनेक्ट करेगा। तो ये सब हमारे लिए बहुत खतरा है स्टूडेंट। आगे देखो, ये पिक्चर देख सकते हो तुम लोग, जिबौती दिख रहा है, श्रीलंका का हम्बनटोटा दिख रहा होगा, मालदीव्स पिक्चर भी दिख रहा होगा, और रखिन स्ट्रीट का तुमको कैपी पोर्ट भी दिख रहा होगा, थर्ड फिगर। आगे बढ़ो। तो what can we infer from this, यहाँ से हम क्या समझ सकते हैं? हम यहाँ से यही समझ सकते हैं कि जो चाइना जो अपना काम कर रहा है वो पूरी तरीके से इंडिया को चैलेंज दे रहा है इंडियन ओशन रीजन में, समझे। इंडो पैसिफिक रीजन में चाइना को बहुत ज़्यादा ही सॉरी इंडिया को बहुत ज़्यादा ही चैलेंज दे रहा है चाइना। तो देखो हॉर्न ऑफ अफ्रीका जिबौती में, जिबौती से लेकर म्यांमार तक इसका प्रेजेंस, श्रीलंका, सीशेल्स, मालदीव्स, पाकिस्तान का ग्वादर पोर्ट, इससे साफ साफ दिखता है कि चाइना का जो एक्शन है वो इंडिया को कंटेन करने के लिए, इंडिया को चैलेंज करने के लिए है, समझे। और ग्लोबल साउथ में चाइना अपना वर्चस्व जमा रहा है, और जहाँ जहाँ हमारा स्ट्रांग होल्ड था वहाँ वहाँ जाके चाइना वो क्या कर रहा है, उसको पूरा फील कर रहा है। जैसे एग्जाम्पल देखो, ईरान के साथ हमारा रिलेशन अच्छा ही था, मैं जैसे ईरान न्यूक्लियर डील रद्द हुआ, याद है ना तुमको, यूएस डोनाल्ड ट्रंप थे उस समय प्रेसिडेंट, जैसे रद्द हुआ उसके बाद सैंक्शन लग गया ईरान के ऊपर, तो फिर इंडिया व्यापार नहीं कर पाया और वो गैप को चाइना ने फिलअप कर दिया। तो, तो वही बोला वेस्ट एशिया चाहे अफ्रीका, अफ्रीका में भी देखो huge investment belt and road initiative के अंदर, जबकि अफ्रीका जो है हमारा हिस्टोरिकल और हिस्टोरिकल और कल्चरल टाइज बहुत तगड़ा है अफ्रीका के साथ। कुछ भी मेडिसिन का बात होता है तो इंडिया ही बना के दे देता है उधर, तो हमारा बहुत अच्छा रिलेशन था अफ्रीका के साथ। अब वो भी रिलेशन को वो, वो क्या चैलेंज दे रहा है, यानी कि वो रिलेशन ज़्यादा बढ़ा रहा है चाइना उधर जाके इन्वेस्ट करके। तो हमें ये सब चीज़ पे ध्यान देना चाहिए, समझे। तो देखो सेकंड क्या लिखा गया है, चाइना जिस हिसाब से एक्सपांड कर रहा है, ग्लोबल साउथ में वर्चस्व जमाना चाहता है अपना, समझे। ये पूरा एफर्ट्स दिए जा रहा है ताकि वेस्ट एशिया से इसका संबंध मजबूत हो, अफ्रीका से संबंध मजबूत हो। हाँ, वेस्ट एशिया जानते हो, ईरान में पूरा दबदबा है इसका। अब तो बोलता है कि पाकिस्तान और ईरान के बीच में कुछ फाइट हो तो बोलता है हम संधि कर देंगे। हाँ, ईरान और सऊदी अरब के बीच में भी संधि करने के लिए चाइना ही पहुंचा था। तो देख रहे हो ना, जो यूनाइटेड स्टेट्स का जो गैप है वो गैप को फिल कर रहा है कौन, चाइना। आगे यहाँ पे देख सकते हो बच्चे लोग, two things clearly stand out, यहाँ से दो चीज़ निकल के आता है। पहला तो ये है, हम जानते हैं कंटिनेंटल स्पेस में, यानी कंटिनेंटल फ्रंट पे भी चाइना बार बार इंडिया को कंटेन करता है। और हम इस या, याद करो स्लाइस, सलामी स्लाइस टेक्निक है ना, और अभी जस्ट हम लोग वेदर फोरकास्टिंग का भी देखे थे, वहाँ पे भी मॉडल कुछ उल्टा पुल्टा करके वो लोग है ना फ्लड वगैरह ला के, ऐसे हमारे मिनिस्टर ऑफ डिफेंस मिनिस्ट्री ने भी ये बयान जारी किया था कि ये क्लाइमेट मॉडल्स में कुछ प्रॉब्लम दे के ना हमारे, हमारे जगह कोई हथियाना चाहता है चाइना। और लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जानते हो, जो मैकमोहन लाइन है, चाइना मानता ही नहीं इस बात को। तो हम जानते हैं इस बात को कि कंटिनेंटल स्पेस में, कंटिनेंटल फ्रंट में तो इंडिया को कंटेन कर ही रहा है, अब वो मैरीटाइम में भी कर रहा है, और मैरीटाइम में भी लंबा समय से ही चल रहा है इनफैक्ट। और दूसरी बात है, जो भारत का जो हिस्टोरिकल फ्रेंड्स, जो बहुत लंबा समय तक भारत का दोस्त रहा है, वहाँ पे भी चाइना उस गैप को भरना चाहता है, समझे। तो वही लिखा गया, देखो चाइना कोशिश कर रहा है कि हर स्पेस में जाए जहाँ पे इंडिया हिस्टोरिकली इंगेज था। हाँ, जैसे अफ्रीका में जाने का बात है, जबकि अफ्रीका हमारे कंट्री के लिए हिस्टोरिकल, कल्चरल और पॉलिटिकल लिंक रहा है। तो ये इस तरह कहा जाए तो चाइना का तो कोई नुकसान तो है नहीं, और यदि उस गैप को यदि चाइना भर देता है तो इंडिया का नुकसान हो जाएगा। तो इंडिया को यहाँ पे बहुत अच्छे से काम करना चाहिए, अदरवाइज हमारा जो, हमारा जो कंट्रोल है, हमारा जो गुडविल है, वो सब खत्म हो जाएगा। आगे देखो तो भारत को क्या करना चाहिए ऐसी स्थिति में, भारत को ऐसी स्थिति में ये करना चाहिए, देखो इंडो पैसिफिक ये जो शब्द है इसका डेफिनेशन डिफरेंट डिफरेंट है। भारत के डेफिनेशन में इंडो पैसिफिक का मीनिंग कुछ और है, जापान कुछ और बोलता है, है ना, अमेरिका कुछ और बोलता है, बताए होंगे पहले तुम लोग को बहुत बार। इंडो पैसिफिक का मीनिंग डिफरेंट डिफरेंट है। तो यहाँ पे हमें ये चाहिए, और ऐसे भी वेस्टर्न पावर को भी इंडो पैसिफिक में इंटरेस्ट है, है कि नहीं बताओ तो, तभी तो पैसिफिक नहीं बोलता है, तभी तो वो इंडियन नहीं बोलता है, क्या बोलता है, इंडो पैसिफिक बोलता है, क्योंकि Indo Pacific freedom of navigation के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, समझे, फ्रीडम ऑफ नेविगेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए स्टूडेंट, इसलिए क्या करना चाहिए कि जितने भी लाइक माइंडेड कंट्री है, जैसे वेस्टर्न कंट्री हुआ, जिसको चाहिए कि फ्रीडम ऑफ नेविगेशन हो इंडियन ओशन रीजन में, उसके साथ कोलैबोरेशन करना चाहिए। अब क्वाड टाइप का कोलैबोरेशन नहीं कि जो खाली पेपर में ही रह जाए, रियल कोलैबोरेशन होना चाहिए कि जो कि एक्सरसाइज भी नीचे दिखे, समझे। तो वही बताया गया कि इसमें हमें कोशिश करना चाहिए कि यदि चाइना पूरा चैलेंज दे रहा है भारत को तो हमें अपना कोलैबोरेशन करना चाहिए यूनाइटेड स्टेट्स और एलाई से, वेस्टर्न पावर्स से, समझे ना? क्योंकि इंडो पैसिफिक उन लोगों के लिए भी उतना ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उन लोगों को चाहिए फ्रीडम ऑफ नेविगेशन। इसलिए भारत को लाइक माइंडेड कंट्रीज के साथ, है ना, कंटेन करना चाहिए, क्योंकि अभी इंडियन ओशन रीजन में केवल चाइना ही सबसे बड़ा पावर है। और जब हम लाइक माइंडेड कंट्रीज के साथ करेंगे, जैसे फ्रांस हो गया, जर्मनी हो गया, ब्रिटेन हो गया, यूएस हो गया, तो ये कंट्री, ये तो बहुत पावरफुल कंट्री है, ये साथ में आ जाएगा तो चाइना को कंटेन करना आसान हो जाएगा। तो पूरा डिपेंड करता है कि किस तरह का पार्टनरशिप के साथ हम आगे चलेंगे, ताकि हम जो सिक्योरिटी है, जो सिक्योरिटी चैलेंजेस है इंडियन ओशन रीजन में, उसको हम बचा के रख सके। अदरवाइज यदि इंडियन ओशन में कुछ भी दिक्कत होता है तो सबसे पहला जो भुगतेगा वो भारत ही भुगतेगा, क्योंकि इंडिया सबसे बड़ा है इंडियन ओशन रीजन में। समझ गए ना? ये एसेंस है इस EDITORIALS का, पढ़ लेना, समझ में आ जाएगा सभी चीज़। सेकंड देखो 27, cancellation of FCRA licenses. Let us recall the Supreme Court judgment of 2022। तो मामला क्या है थोड़ी देर में समझोगे। GS paper 3 international relation, challenges to internal security through communication network, role of media and social networking sites in social networking sites in internal security challenges, basics of cyber security, money laundering and its prevention. ये हिंदू पेपर में आया था 23 जनवरी को। तो देखो मामला क्या है, हालांकि ये हम तुम लोग को day to day current affairs में ही बता चुके हैं बहुत सारा चीज़। सेंटर फॉर पब्लिक रिसर्च बताए थे ना बच्चे लोग, सेंटर फॉर पब्लिक रिसर्च एक एनजीओज है जिसका लाइसेंस रद्द कर दिया गया। अब होता क्या है देखो, एफसीआरए का मतलब क्या है, हमारा जो एनजीओज है, सिविल सोसाइटी है, है ना, एनजीओ मतलब नॉन गवर्नमेंटल बॉडीज सब, ये फॉरेन, इसको फॉरेन एड मिलता है बाहर से ना, इंटरनेशनल एड मिलता है, ताकि ये जो पैसा बाहर से मिले ताकि उसका सदुपयोग कर सके, उसका जो पर्पस है उस पर्पस पे खर्च कर सके, बात समझे, और देश को फायदा हो, इसलिए, इसलिए इंटरनेशनल एड लेता है, है ना, इसलिए बाहर का असिस्टेंस लेता है। मगर F C R, C P R, C P R का मतलब क्या है, सेंटर फॉर पब्लिक रिसर्च, ये भी एक एन जी ओज है, इसका लाइसेंस रद्द कर दिया एम एच ए ने, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने, और ये बहुत ही प्रतिष्ठित एन जी ओ है स्टूडेंट। सिमिलरली नीचे देखोगे तो वर्ल्ड विजन इंडिया, ये सबसे बड़ा एक एन जी ओ है भारत का, समझे, वर्ल्ड विजन इंडिया का भी लाइसेंस रद्द कर दिया। तो ये दो जो प्रतिष्ठित एनजीओ है दोनों का लाइसेंस रद्द कर दिया, इसलिए मामला बहुत उठ गया कि भाई ये तो बहुत बड़ा एनजीओ है, कैसे आपने कैंसिल कर दिया, इसके पीछे क्या लॉजिक है आपका। तो पहले मामला समझो, ये घटना रिसेंट हुआ है, देखो ये पूरा होलिस्टिक एडिटोरियल से, इसको जाके अच्छे से सेव करके रख लेना है। अब यहाँ पे समझो स्टूडेंट, अब ये देखो अभी घटना हुआ, ये घटना भी रिसेंट टाइम का है, समझे ना, एक हफ्ता दो हफ्ता या एक महीना के अंदर का घटना है ये। अब ये जो भी हुआ है तो इससे संबंधित पहले भी हुआ था, समझे ना, इससे संबंधित पहले भी हुआ था। तो उस समय मामला गया सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट का 2022 का जो जजमेंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट जजमेंट है, और सुप्रीम कोर्ट ने पूरी तरीके से सेंटर को ही सपोर्ट किया, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को ही सपोर्ट किया, समझे। तो मामला देखो क्या हुआ, पहले देखते हैं अच्छे से। वाई वो, why were the FCRA registration for centres for public research and World Vision India were cancel by Ministry of Home Affair. बात समझ गए ना, दो जो प्रतिष्ठित एनजीओज है, सेंटर फॉर पब्लिक रिसर्च और वर्ल्ड विजन इंडिया का काहे कैंसिल किया एमएचए ने, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने। तो देखो home, ministry of home affairs ने क्या आरोप लगाया है सीपीआर पे, यानी कि सेंटर फॉर पब्लिक रिसर्च पे। उसने कहा है कि जो भी आपको फॉरेन डोनेशन मिल रहा था पैसा, क्योंकि ये एनजीओज है, बहुत बड़ा एनजीओज है, जो भी आपको फॉरेन डोनेशन मिल रहा था वो आप फंड कर रहे थे प्रोटेस्ट के लिए। हाँ, प्रोटेस्ट जो इंडिया में बहुत सारा प्रोटेस्ट चला ना, वो प्रोटेस्ट में दे रहे थे, तो गलत बात है। बाहर का जो पैसा आप ले रहे हो तो आपको अपना ना काम करना चाहिए, जिस चीज़ के लिए आप पैसा ले रहे हो। आपको प्रोटेस्ट थोड़ी करना है, सरकार को गिराना थोड़ी है। सरकार को गिराओगे तो सरकार के सर पे चढ़ जाओगे, फिर वो संज्ञान लेगा फिर सरकार। तो एमएचए ने यही आरोप लगाया है सेंटर फॉर पब्लिक रिसर्च जो कि एनजीओज है, कि जो फॉरेन डोनेशन तुमको मिला तुमने डाइवर्ट किया, तुमने प्रोटेस्ट को फंड किया, तुम बैटल लड़े हो, जो डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट जो हो रहा था भारत में उसमें तुम आडंगर लगाए हो, और तुम वो, वो वही पैसा से तुम कोर्ट गया है, सब लीगल प्रोसेस किया है, तो वो पैसा उस चीज़ के लिए था ही नहीं, और तुमने फंड को मिसयूज़ किया है, इससे भारत का इकोनॉमिक इंटरेस्ट पे इम्पैक्ट पड़ा है, इसलिए हम तुम्हारा रजिस्ट्रेशन क्या कर रद्द करते हैं। सो सिंपल, आया समझ में ना। और देखो क्या पढ़ा कि इसने ये भी बोला कि it alleged that think tank engage in production of current affairs programme which violated the FCRA norms. अब current affairs प्रोग्राम क्या है मैं थोड़ी देर में बताता हूँ। इसने कहा कि जो आपका जो सेंटर फॉर पब्लिक रिसर्च जो एनजीओज है उसके जो थिंक टैंक सब है, थिंक टैंक समझते हो, जो इंटेलेक्चुअल पीपल सब है, जो तेज दिमाग का आदमी सब है, उसने क्या किया कि current affairs प्रोग्राम को भी क्या किया, प्रोडक्शन किया, उसको मतलब छापा, पब्लिश किया। अब current affairs प्रोग्राम छापने का अधिकार एनजीओ सबको नहीं है। क्या होता है current affairs programme? Current affairs programme का मतलब है कि भारत सरकार का मान लो कोई भी पॉलिसी है, भारत सरकार का पॉलिसी कितना कामयाब हुआ, जैसे मान लो एयर क्वालिटी इंडेक्स है, वही एग्जांपल दिया जाएगा, एयर क्वालिटी इंडेक्स भारत सरकार का है, है ना, दिल्ली का वो मॉनिटरिंग करने के लिए। अब वो कितना काम हुआ कितना नहीं हुआ ये पब्लिश किया, तो ये एनजीओ का काम तो नहीं था पब्लिश करना, ये क्यों किया? तो आप उस डोमेन में क्यों गए?
आप current affairs programme में क्यों गए, वो आपका डोमेन ही नहीं है, और वो फंड जो बाहर से जो फंड आ रहा है वो फंड से तुम current affairs प्रोग्राम पे इंगेज हो, ये तो गलत बात है, तुम्हारा कैंसिल कर देते हैं हम लाइसेंस। बात समझे? हालांकि <clears throat> बाद में सफाई दिया सीपीआर ने कि नहीं, ये current affairs प्रोग्राम के अंतर्गत नहीं आएगा। तो यहाँ पे देखो थर्ड पॉइंट समझ में आ जाएगा तुमको कि सीपीआर ने रिपोर्ट जारी किया, कौन सा, air pollution overview on the commission for air quality management act 2021, policy challenges for the new government, यानी कि सरकार के लिए क्या क्या अभी तक हुआ है, क्या क्या चैलेंजेस, ये सब कर दिया। तो वही मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने कहा है कि गलत बात है, तुम कहा है वो डोमेन में घुसा, current affairs प्रोग्राम में तुम कहा है घुसा, ये तो स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड है सेक्शन 3 ऑफ एफसीआरए में। एफसीआरए में बोला है कि सरकार का कोई भी प्रोग्राम और पॉलिसी हो उसमें एनजीओ को घुसना ही नहीं है, तुम काहे घुसे, बाहर का पैसा लेके तुम ये करेगा, तुम हमको आईना दिखाएगा। तो समझे ना, एमएचए ने इस बहाने से क्या कर दिया, इसका लाइसेंस रद्द कर दिया। आ रहा है समझ में ना? बिल्कुल यही लाइन उस दिन था, उस दिन अच्छे से तुम लोगों को एक्सप्लेन नहीं किए थे, हम बोले थे कि आने वाला editorials में हम बता देंगे अच्छे से। आ रहा है समझ में ना, जाकर पढ़ लेना, आप समझ में आ जाएगा सभी चीज़। हाँ, सिमिलरली एक तो समझ में आ गया होगा तो सेंटर ऑफ पब्लिक रिसर्च में क्या हुआ, current affairs प्रोग्राम जो पब्लिश किया ये पसंद नहीं आया। दूसरी बात है, दूसरा आरोप क्या लगा कि आप जो भी प्रोजेक्ट जो भी पैसा लेके आ रहे हो इसके वजह से आप है ना फंड को मिसयूज़ कर रहे हो, प्रोटेस्ट समय आप पैसा खर्च कर रहे हो। अब यहाँ पे देखो वर्ल्ड विजन इंडिया, उसका भी लाइसेंस रद्द कर दिया, क्योंकि F C R A, F C R A का जो भी नॉर्म्स था, जो भी कंडीशन था, उसको वायलेट किया इसने 2012 से लेके 2021 तक। बात समझे? ये देखो वर्ल्ड विजन इंडिया भारत में सबसे बड़ा एनजीओ है इस सेंस में कि सबसे ज़्यादा इसको फॉरेन डोनेशन मिलता है, समझे? और ये बना था 1986 में, तो बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, यानी कि भारत का ऐसा एनजीओ जो सबसे ज़्यादा फॉरेन डोनेशन को रिसीव करता है, ऐसा एनजीओ का भी इसने क्या किया, रजिस्ट्रेशन रद्द कर दिया है, लाइसेंस रद्द कर दिया, इसलिए न्यूज़, न्यूज़ में आ ही जाएगा, ये बहुत बड़ा मामला हो गया। आया समझ में ना? तो क्यों आखिर पहला तो समझ में आ गया कि सेंटर फॉर पब्लिक रिसर्च वाला जो एनजीओ है इसका कैंसिल क्यों, क्यों किया गया। इसका कैंसिल क्यों किया गया? क्योंकि 2012 से लेकर 2020-21 तक, समझे ना, ये बहुत सारे एफसीआरए का जो नॉर्म्स है उसको वायलेट किया है। अब एफसीआरए का नॉर्म्स अब क्या है तभी थोड़ी देर में बताऊंगा मैं। तो वो नॉर्म्स वायलेट करने के वजह से, क्योंकि स्टैच्यूटरी नॉर्म्स है ना, फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन जो एक्ट है, तो वो तो आपका पार्लियामेंट से बना हुआ लॉ है। जब पार्लियामेंट से बना हुआ लॉ है तो आपको एक एक प्रोविजंस पे काम करना चाहिए। यदि आप कोई भी प्रोविजंस पे काम नहीं करोगे तो आपका कैंसिल आउट हो जाएगा लाइसेंस, सिंपल है। आगे देखो मामला क्या है। अब देखो पहली बार ये जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट, देखो इसे पूरा हिस्ट्री पर बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट। पहले 2-3 साल पहले बहुत न्यूज़ में रहता था ये एफसीआरए, समझे ना, अब थोड़ा कम हो गया, पहले बहुत रहता था ये। अब मामला समझो <clears throat> कि पहली बार ये लेजिस्लेशन बना कब, पार्लियामेंट से पहली बार कब पास हुआ, तो 1976 में इमरजेंसी के टाइम आया था ये स्टूडेंट, समझे, इमरजेंसी के टाइम आया था। देखो अब सोचो कि इंदिरा गांधी इमरजेंसी के टाइम में क्यों लाई होगी, रोकने के लिए, क्योंकि बाहर से पैसा आएगा फिर इंडिया में वो प्रोटेस्ट होगा और इंदिरा गांधी को चैलेंज होगा, इसलिए इंदिरा गांधी ने एफ सी आर ए वाला लाया था उस समय 1976 में। तो 1976 में लाया गया, उसको फिर से बाद में 2010 में उसको रिप्लेस कर दिया गया, रिपील कर, यानी कि 1976 को हटा के 2010 में फिर से नए तरीके से लाया गया इसको। और 2010 का मतलब क्या है, मनमोहन जी का सरकार है ना, मनमोहन जी का सेकंड टेन्योर चल रहा है अभी, समझ गए। और लेटेस्ट जो हुआ है तो 2010 में उसको रिपील कर दिया, 1976 को रिपील करके फिर रिप्लेस किया, नया आया है, अमेंडमेंट नहीं है स्टूडेंट, उसको खत्म ही कर दिया, फिर नया आया है। और 2010 में जो नया आया उसको फिर अमेंड किया गया कब, 2020 में मोदी जी के अंदर, मोदी जी का सेकंड टेन्योर के अंदर। और इसमें बहुत सारे चीज़ सब ऐड किए गए। अब ये देखो, जानने वाला बात ये है स्टूडेंट, जानने वाला चीज़ ये है कि जो भी दस, 2010 में जो भी रूल्स और रेगुलेशन आया, कड़क रूल था, ऐसा नहीं कि रूल कमज़ोर था, मैं उतना ध्यान नहीं दिया सरकार ने उस समय, मनमोहन जी की सरकार ने। मैं वही रूल्स और रेगुलेशन अभी का जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है उसने बहुत ज़्यादा ही टाइट कर दिया उसी रूल्स को, और दो तीन नया रूल्स भी ला दिया उसमें। आ रहा है समझ में ना? तो ये जेनेसिस है कांग्रेस से ही, मनमोहन जी का सरकार ने 2010 में लाया, उसी को अमेंडमेंट करके तीन चार पॉइंट और ऐड किया है। मनमोहन जी के टाइम में क्या था दिक्कत, ये था कि वो जो स्ट्रिक्ट प्रोविजन था उसको इंप्लीमेंट नहीं किया। ठीक है, अभी समझ में आ जाएगा थोड़ी देर में तुम लोग को। तो ये 2010 में अमेंडमेंट किया और ये पूरी तरीके से कौन रेगुलेट करेगा, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। यही कारण तो है कि दोनों का लाइसेंस रद्द हुआ, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स नहीं किया है, नंबर वन पॉइंट। दूसरा पॉइंट देखो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जितने भी एनजीओज होंगे, हाँ, जो फॉरेन डोनेशन को हाँ रिसीव करेंगे, बाहर से पैसा जो रिसीव करेंगे एफसीआरए के अंतर्गत, उसका जो रजिस्ट्रेशन हो उसको, सॉरी पहले तो ये समझो कि जितने भी एनजीओज होंगे उसको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, एफसीआरए के अंदर रजिस्ट्रेशन करवाना, यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स को पता होना चाहिए कि कौन सा कौन सा एनजीओज है जो बाहर से पैसा प्राप्त करता है। नंबर वन पॉइंट आया समझ में ना। और जो रजिस्ट्रेशन होगा वो पाँच साल के लिए होगा शुरुआत शुरुआत का, और यदि उसका क्रेडिबिलिटी स्ट्रांग है, वो जो भी प्रोटोकॉल सब है 2020 का अमेंडमेंट का, यानी कि एफसीआरए का जो भी एक्ट है उसको ठीक से फॉलो कर रहा है, तो उसका रिन्यू होते चला जाएगा। तो पहला इनिशियल, इनिशियल रजिस्ट्रेशन कितना साल के लिए होगा, पाँच साल के लिए होगा, और फिर सब्सिक्वेंटली उसका रिन्यू करते हुए जाएगा, और रिन्यू होते हुए जाएगा। शर्तें क्या है कि कंप्लाई ठीक से किया है कि नहीं किया, सब नॉर्म्स को ठीक से माना है कि नहीं माना है। अब देखो प्रॉब्लम यही हुआ, जो आगे देखोगे पेज में जो रजिस्ट्रेशन, ये जो वर्ल्ड विजन इंडिया, इसका काहे कैंसिल हुआ, इसका कैंसिल होने का रीजन ही यही है कि जो नॉर्म्स था एफसीआरए का उसको फॉलो नहीं किया, इसलिए कैंसिल हो गया। क्योंकि उसमें बोला गया है ना कि यदि आप नॉर्म्स फॉलो नहीं करोगे तो पाँच साल बाद फिर रजिस्ट्रेशन आपको नहीं दिया जाएगा, अब कैंसिल हो सकता है। आया समझ में ना। नंबर टू, नंबर थ्री क्या है कि जो भी एसोसिएशन है, जो भी एनजीओ सब है, जो भी फॉरेन डोनेशन रिसीव करेगा वो सोशल प्रोजेक्ट के लिए, educational, religious, economic and cultural purpose के लिए ले सकता है।
सॉवरेनिटी गिराने के लिए नहीं बाबू, समझे? जो जो भी एनजीओ, जो भी एनजीओ फॉरेन फंड्स लेगा तो इसका मतलब ये नहीं कि भारत का सॉवरेनिटी और इंटीग्रिटी पे कोई खतरा आए। बाहर से पैसा लेके यहाँ बंदूक दे के नक्सल को तुम नहीं दे सकते हो पैसा सब, ये ध्यान से। इसीलिए तो सरकार क्रैकडाउन कर दिया यहाँ पे जाके सीपीआर में कि जो बाहर से पैसा लेके तुम प्रोटेस्ट में देगा पैसा, हाँ तुम प्रोटेस्ट में लगाएगा, तुम लीगल चैलेंज लड़ेगा हमारे अगेंस्ट, current affairs programme तुम पब्लिश करेगा। तो काम क्या था एनजीओ का पैसा लेके? Social, educational, religious, economic and cultural purpose के लिए लेना था उसको, वहाँ पे खर्च करना था। ऐसा जगह पे खर्च ना करे, ऐसा जगह पे पैसा यूज ना करे जिससे इंटीग्रिटी और सॉवरेनिटी ऑफ इंडिया पे कोई खतरा आ सके। यदि आएगा तो तुरंत कैंसिल हो जाएगा, उसके ऊपर कार्रवाई भी होगा, क्रैकडाउन भी होगा उसके ऊपर। तो आगे देखो मामला फिफ्थ नंबर में क्या दिया गया, देखो बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है भाई स्टूडेंट, इसको समझो बात को। यह सब तुम्हारे एफ सी आर आई का नॉर्म्स है कि क्या क्या फॉलो करना है आपको। पाँच नंबर में दिया गया, देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो पॉलिटिकल, देखो पॉलिटिकल पार्टी को इलेक्ट्रल बॉन्ड्स मिलता है ना, जानते हो ना, भारत में पॉलिटिकल पार्टीज किससे डोनेशन ले सकता है? हमारे इंडिया डोमेस्टिक कंपनीज तो ले ही सकता है, डोमेस्टिक जितने ही फार्म्स उससे ले ही सकता है। मैं मान लो कि बाहर का कोई कंपनी है, बाहर का कंपनी का सब्सिडी भारत में तो उससे ले सकता है। जैसे मान लो कोकोला, कोकोला बाहर का है ना, उसका सब्सिडी इंडिया में है तो उससे ले सकता है वो पैसा। देखो वहाँ पे the political parties can receive foreign funds from the Indian subsidiary of a foreign company. समझ गए ना, कोकोला बाहर का कंपनी है, इंडिया में सब्सिडी तो उससे पैसा ले सकता है, बाहर से नहीं, इंडिया से ले, इंडिया वाला कंपनी से ले सकता है वो। मैं इंडिया वाला कंपनी का है, बाहर का कंपनी है। ऐसा नहीं कि इंडिया में कोई कंपनी नहीं है, बाहर का आदमी, बाहर का कंपनी पैसा दे रहा है तो उससे नहीं ले सकता है पॉलिटिकल पार्टी सब। वही इलेक्ट्रल बॉन्ड्स है, इलेक्ट्रल बॉन्ड्स के बारे में बताया गया है। और दूसरा देखो, दूसरा क्या है कि मान लो कि भारत का कोई कंपनी बाहर है, कोई कंपनी बाहर है जिसमें भारत का अपना आदमी का 50 या 50% से ज़्यादा शेयर है, तो उससे भारत का, उससे पॉलिटिकल पार्टी पैसा ले सकता है। जैसे मान लो कि हमारा बहुत सारा है ना, टाटा कंपनी हो गया, हाँ टाटा कंपनी का बाहर प्रेजेंस है ना, यूके में प्रेजेंस है, अफ्रीका में प्रेजेंस है, है ना, एयरटेल का प्रेजेंस बाहर भी है ना। यदि कोई फार्म में भारत का 50 या 50% से अधिक शेयर हो, हाँ भारतीय का, तो शेयर हो तो वहाँ से क्या कर सकता है, वो पैसा ले सकता है, पॉलिटिकल पार्टी डोनेशन ले सकता है। तो समझे पॉलिटिकल, और वही इलेक्ट्रल बॉन्ड्स के बारे में बोला गया है, और जो भी पैसा देगा वो एनोनमस रहेगा। इलेक्ट्रल बॉन्ड यही ना सबसे बड़ा टेंशन है कि जो भी पैसा देगा एनोनमस, पता नहीं चलेगा पैसा कौन दे रहा है। तो ये भी एफ सी आर ए के अंदर ही आता है स्टूडेंट, इसलिए ये बात समझो। तो पॉलिटिकल पार्टीज कैसे पैसा ले सकता है? कोई फॉरेन कंट्री का जो, फॉरेन कंट्री का जो कंपनी है इंडिया में उसका सब्सिडी है तो वहाँ से पैसा ले सकता है। हमारे इंडिया कंपनी का कोई बाहर प्रेजेंस है उसमें कम से कम हमारे इंडियंस का 50% शेयर है तो वहाँ से पैसा ले सकता है। पाँच नंबर। छठा नंबर देखो यहाँ पे, यदि एम एच ए को लगे कि भाई कुछ दिक्कत है, आप पैसा को गलत तरीके से यूज़ कर रहे हो, तो इनिशियली वो 180 दिन के लिए उस एसोसिएशन का, उस एनजीओ का लाइसेंस क्या कर सकता है, वो कैंसिल कर सकता है, मतलब सस्पेंड कर सकता है 180 दिन के लिए इनिशियल पीरियड में, समझे, 180 डेज के लिए वो सस्पेंड कर सकता है। सात नंबर देखो, अब देखो सात आठ नौ ये 2020 में अमेंडमेंट में जोड़ा गया, समझे, सात आठ नौ। तो 2020 के अमेंडमेंट में बोला गया कि जितने भी एनजीओज है जो एफसीआरए के एफसीआरए फंड को रिसीव करेगा उसका अपना एक बैंक अकाउंट होना चाहिए। अब बैंक अकाउंट कहाँ होगा? एसबीआई न्यू दिल्ली ब्रांच, बस न्यू दिल्ली का एसबीआई ब्रांच में, बाकी कोई कंट्री के, बाकी हमारे कंट्री में किसी दूसरे बैंक का नहीं हो सकता है। वो भी एसबीआई मतलब दूसरे, दूसरे जगह का एसबीआई नहीं, न्यू दिल्ली ब्रांच का ही एसबीआई, ताकि सरकार कंट्रोल कर सके, सरकार देख सके पैसा कहाँ से आ रहा है। बात समझे? तो जितने भी एनजीओज होंगे जो पैसा रिसीव करेंगे, फॉरेन एड रिसीव करेंगे, उसके लिए नेसेसरी है, कंपलसरी है कि आप अकाउंट बनाओ। कहाँ पे अकाउंट बनाओ? हाँ, एसबीआई न्यू दिल्ली ब्रांच में, ताकि सरकार उसके ऊपर निगरानी कर सके। और, और कोई भी दूसरा बैंक अकाउंट है तो वो भी लिंक करो तुम मेन अकाउंट से। ऐसा होता है ना कि एक कंप-, एक संस्था का दस अकाउंट हो सकता है, जो भी है तो लिंक करो मेन अकाउंट से। इससे सरकार को एमएचए ने, एमएचए बहुत अच्छे से निगरानी कर पाएगा, समझे? तो यहीं से तो क्रैकडाउन होता है। आठ नंबर देखो, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बात समझे, 2020 का अमेंडमेंट में कितना बड़ा स-, ए, कितना बड़ा अमेंडमेंट हुआ है 2020 में, कि जितने भी एनजीओ जो फॉरेन एड रिसीव कर रहे हैं उसको कंपलसरी अकाउंट खोलना है कहाँ पे? हाँ, एसबीआई का दिल्ली, न्यू दिल्ली ब्रांच में। और जो भी दूसरा अकाउंट है तो वो भी लिंक करवाना है मेन अकाउंट से, ताकि जो पैसा बाहर से आ रहा है उस पर सरकार पूरा चेक कर ले, क्योंकि एसबीआई क्या सरकार का ही तो है ना। आठ नंबर दो, आठ नंबर देखो, जो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस होगा, देखो बहुत इंपॉर्टेंट बात है। ऐसे करता क्या था ये लोग, देखो ये लोग बहुत चालाकी करता था एनजीओ सब, जो खराब एनजीओ सब था, जो जिसका धांधलीबाजी जो चलता था, वो एनजीओ क्या करता था कि पैसा ले लेता था और खूब एक्सपेंसेस करता था अपना। तो बोला कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस का मतलब क्या है कि कंप्यूटर रखना है, ऑफिस खोलना है, ऑफिस का रेंट देना है, होता है ना, तो वो हाँ मैनेजमेंट, वो केवल आप 20% ही खर्च कर सकते हो, यानी कि आपको 100 रुपया मिल रहा है बाहर से तो 20% ही आप एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस करोगे। अब देखो यहाँ पे कुछ वर्ड है, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो इसके वजह से ना ऐसे एनजीओ को प्रॉब्लम होगा जो एडवोकेसी के लिए काम कर रहा है। अब advocacy group of NGOs, advocacy type का एक एनजीओ भी होता है। एडवोकेसी का मतलब क्या है, जो अवेयरनेस का काम करता है, तो उस पर फिर ऐसे लोग को एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा लगेगा।
जिसका काम ही डेटा को लेके है, जिसका काम ही है कि लोगों को वो समझाए, तो फिर वहाँ पे यदि 20% कैप लगा दोगे तो एडवोकेसी टाइप का एनजीओ उसको इम्पैक्ट पड़ेगा। लिख लो, ये बहुत पहले EDITORIALS आया था, मैं उसी वहीं से बता रहा हूँ तुम लोग को। तो एडवोकेसी टाइप्स ऑफ एनजीओ को इम्पैक्ट पड़ेगा। एडवोकेसी मतलब क्या है कि जिसको अवेयरनेस फैलाना है, जिस, जिसके लिए एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा लगता है, तो वो धक्का हो जाएगा, वहाँ प्रॉब्लम हो जाएगा। लास्ट वन देखो, इसमें यह भी कहा कि एक एनजीओ दूसरे एनजीओ को पैसा नहीं दे सकता। देखो बहुत चालाकी करता था पहले एनजीओ सब, एक मेन एनजीओ है, एनजीओ दूसरे छोटे छोटे एनजीओ को पैसा दे रहा है। अब बाद में जब फॉरेन एड आ रहा है तो वो भी एनजीओ ना फिर उधर से भी पैसा ले रहा है। बोला कि ये स्ट्रिक्टली मना है, बोला कि एक एनजीओ स्मॉलर एनजीओ को सब ग्रांट नहीं दे सकता है, ये बैन करवा दिया। तो समझ गए ना, 2020 में बहुत कुछ अमेंडमेंट किया गया ताकि इसमें ट्रांसपेरेंसी आ सके, इसमें अकाउंटेबिलिटी आ सके। होप सो समझ में आ रहा होगा तुम लोग को। तो what is the role of ministry of home affairs? तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का क्या रोल है? तो एफसीआई को ठीक से रेगुलेट करना, ठीक से कंट्रोल करना, इसी का जिम्मेदारी है। और सेकंड क्या है कि एनजीओ का जो इंस्पेक्शन है, ऑडिट, वो एमएचए ही करेगा, एमएचए का ही ऑफिशियल करेगा। ऑडिटिंग समझ रहे हो ना, कहाँ कहाँ पैसा खर्च हुआ, क्या क्या पैसा खर्च हुआ, वो सब एमएचए ही करेगा। आगे देखो स्टूडेंट, तो NGOs are required to give certification to the government. अब देखो 2010 में एक्ट आया, हाँ, तो रूल्स और रेगुलेशन तो बाद में भी आता है, जानते हो। मैंने कहा ना कि 6 महीना अंदर रूल्स आएगा, 6 महीना के अंदर रूल्स और रेगुलेशन आता है एक्ट पास करने के बाद, और फिर बाद में भी आप रूल्स एंड रेगुलेशन डाल सकते हो। तो इसमें बताया कि जो अमेंडेड एफसीआरए रूल्स था 2015 में, इसमें ये बोला गया था, इस अच्छे से समझना, इस रूल्स और रेगुलेशन में ये बोला गया कि जो भी एनजीओ एफसीआरए मतलब फॉरेन डोनेशन रिसीव कर रहा है उसको क्वार्टरली यानी कि तीन महीना में, तीन महीना में उसको रिटर्न्स फाइल करना है। रिटर्न समझ रहे हो ना, कहाँ कहाँ पैसा खर्च हुआ है, ये सब रिटर्न्स फाइल करना है। अब ये जो पहला जो दिखाया गया तुम लोग को समझो, वर्ल्ड विजन वाला एनजीओ था ना, उसने यही चीज़ नहीं किया, पता है, ये, ये यही नॉर्म्स वायलेट किया है। क्या बोला गया था, तीन तीन महीना में क्वार्टरली क्या करना है, अपना रिटर्न्स फाइल करना है। यदि कोई एनजीओ क्वार्टरली अपना, अ, रिटर्न्स फाइल नहीं दिखाएगा, नहीं करेगा, तो उसका रद्द होने का चांस है। इनिशियल 180 दिन के लिए सस्पेंड हो सकता है, या फिर वो पूरा परमानेंटली उसको सस्पेंड किया जा सकता है, उसको रजिस्ट्रेशन उसका खत्म किया जा सकता है। आया समझ में ना? तो जो एफसीआरए का अभी मोदी जी आ चुके हैं 2015 में, तो एफसीआरए का जो रूल्स और रेगुलेशन था उसमें ये चीज़ है कि आपको कंपलसरी तीन तीन महीना में अपना है ना फाइल रिटर्न्स करना है। सेकंड नंबर देखो, हाँ, जो भी फंड बाहर से आ रहे हैं, सॉवरेनिटी और इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया पे कोई खतरा नहीं होना चाहिए, कम्युनल हार्मोनी कोई डिसरप्ट नहीं होना चाहिए, समझे? तो ये भी चीज़ वहाँ पे लिखा गया था। अब आगे देखो, तो उस समय देखो सोचने वाली बात है, जब सरकार आई हैवी, बहुत सारा का रजिस्ट्रेशन खत्म कर दिया। ये तीन चार साल से चल ही रहा है मामला। तो सब लोग दौड़ते हुए गया सुप्रीम कोर्ट के पास कि आप ही बचाइए अब, क्योंकि प्रेजेंट सरकार तो अब, क्योंकि देखो किसी भी कंट्री डेमोक्रेसी समझो, डेमोक्रेसी में एनजीओ का बहुत बड़ा रोल है, प्रेशर ग्रुप का बहुत बड़ा रोल है, सिविल सोसाइटी का बहुत बड़ा रोल है। बिना सिविल सोसाइटी, बिना एनजीओ, बिना प्रेशर ग्रुप का हम डेमोक्रेसी इमेजिन ही नहीं कर सकते हैं। आ रहा है समझ में ना? उसके बिना इमेजिन ही नहीं हो सकता है। तब इतना ज़्यादा जब क्रैकडाउन हुआ तो सब लोग दौड़ के गया सुप्रीम कोर्ट। अब सुप्रीम कोर्ट ने भी 2022 में बहुत भयानक जजमेंट दे दिया। अब सुप्रीम कोर्ट ने भी पूरी तरीके से सरकार का ही स्टैंड को रखा है कि सरकार जो बोल रही है सही बोल रही है, क्योंकि हम भी देख रहे हैं कि बहुत सारे एनजीओ गलत काम कर रहा है। तो सुप्रीम कोर्ट ने भी हैवी क्रैकडाउन दिया यहीं पे एनजीओ के ऊपर। देखो तो बहुत ही लैंडमार्क जजमेंट सुप्रीम कोर्ट का अप्रैल 2022 का। देखो क्योंकि देखो मामला उठा था कि 2020 में जो अमेंडमेंट किया गया वो क्या कॉन्स्टिट्यूशनल लीगल है कि नहीं है, वो लीगैलिटी है कि नहीं है, क्या एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के दायरे में है कि नहीं है। क्योंकि जानते हो कि चाहे एग्जीक्यूटिव संविधान के दायरे में हम काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे तो सुप्रीम कोर्ट में ही जाएगा, फिर वो कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट में ही जाएगा। तो जो अमेंडमेंट किया गया 2020 में उसी को चेक करने के लिए ऊपर गया। तो 2022 में जजमेंट आया है सुप्रीम कोर्ट का कि नहीं, सही बात है, सरकार ने सही बोला है कि सॉवरेनिटी और इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया सबसे सुप्रीम है, इससे बड़ा कोई चीज़ नहीं हो सकता है। बात समझे? तो सॉवरेनिटी और integrity of India have to be prevail, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और जनरल पब्लिक के हित में होना चाहिए, जो भी फंडामेंटल राइट्स है जनरल पब्लिक के हित में होना चाहिए। इसलिए सरकार ने जो कदम उठाया वो सही कदम है। सरकार ने बोला कि इंटीग्रिटी और सॉवरेनिटी ऑफ इंडिया ये सही कदम है, और यदि उसको देखते हुए यदि एनजीओ का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो रहा है, लाइसेंस कैंसिल हो रहा है, तो सही है, कोई दिक्कत नहीं है। समझे? नंबर वन पॉइंट। सेकंड देखो, सेकंड क्या बोला सुप्रीम कोर्ट ने? अब देखो यहाँ पे देखो, ये सुप्रीम कोर्ट ने भी इस चीज़ को माना कि हम लगातार देख रहे हैं कि जो फॉरेन फंड्स जो मिल रहा है एनजीओ को लगातार बढ़ा है, एनजीओ को बहुत ज़्यादा मिल रहा है, और जिस चीज़ के लिए एनजीओ पैसा ले रहा है, जिस चीज़ के लिए एनजीओ रजिस्टर कर रहा है, उसमें वो खर्च ही नहीं कर रहा है, तो खर्च ही नहीं, मतलब खर्च नहीं कर पा रहा है, समझ रहे हो ना, एनजीओ पैसा लेके खर्च नहीं कर रहा है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने भी पाया है कि foreign funds into country have been increasingly, increasingly consistently over the years, यानी कि प्रत्येक साल बढ़ते चला जा रहा है फॉरेन एड्स सब। और बहुत सारे एनजीओ क्या करें, फंड को ठीक जगह पे यूज ही नहीं कर रहे जिसके लिए वो रजिस्टर किया है एनजीओ। बहुत सारे एनजीओ तो तुम्हारा जो स्टैट्यूटरी कंप्लायंस जो लॉ है हमारा 2020 का जो अमेंडमेंट है उसको ठीक से फॉलो ही नहीं कर रहा है, तो जाहिर सी बात है कैंसिलेशन होगा, लाइसेंस कैंसिल होगा और क्रिमिनल प्रोसीडिंग भी होगा उसके अगेंस्ट। तो क्या सरकार ने क्या गलत किया है? सरकार सही तो कर रही है। सुप्रीम कोर्ट का ये वर्डिक्ट।
तीसरा देखो बहुत इंपॉर्टेंट, जस्ट मैंने कहा ना, उसमें बोला गया था ना कि एक एनजीओ दूसरे एनजीओ को पैसा नहीं दे सकता है, जो छोटे छोटे एनजीओ है। देखो ये लोग बहुत चालाकी करता था, पैसा लेके ना नीचे दे देता था, वही तुम्हारा जो लेयर ट्रायल ऑफ मनी, पता ही नहीं चलेगा कि पैसा कहाँ से कहाँ गया, तो मनी लॉन्ड्रिंग हो रहा है एक तरह से। तीसरा पॉइंट मनी लॉन्ड्रिंग हो रहा है। देखो वहाँ पे समझो कि बोला है सक्सेसिव ट्रांसफर जो कर रहे हो और लेयर्ड ट्रेल ऑफ मनी बन रहा है, इसे तो पता ही नहीं चलेगा पैसा कहाँ पे यूज हो रहा है, क्या हो रहा है, ये तो पूरा मनी लॉन्ड्रिंग का खेला चल रहा है। तो ये तो गलत चीज़ है। यदि सरकार इस तरह क्रैकडाउन करती है तो अच्छी बात है। चौथा नंबर देखो, हाँ बोला है कि बिल्कुल यदि अब देखो चौथा नंबर बहुत ही लाइक बात कहा है सुप्रीम कोर्ट ने, कहा है कि बाहर से पैसा लेने की क्या ज़रूरत है आपको, इंडिया उतना नहीं कर सकता है क्या? यदि इंडिया बाहर से पैसा ले रहा है तो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशनल मॉरलिटी है नेशन का, वो अंडरमाइन हो रहा है। बात समझो, वो अंडरमाइन हो रहा है। क्या मतलब नेशन इनकेपेबल है, अपने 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 सिटीजन को नहीं देख सकता है? बाहर से इतना पैसा लेने की क्या ज़रूरत है? अरे एक, एक जानते हो ना, एक गंदा इमेज बन जाता है कि बाहर का पैसा ले रहे हैं, यानी कि नेशन के पास इतना पैसा नहीं कि बाहर से पैसा लेना पड़ रहा है हमको। तो ये भी सुप्रीम कोर्ट ने बोला है। और इतना ही नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने ये भी बात रखा है कि 2010 से लेके 2019 तक जो फॉरेन डोनेशन है लगभग डबल हुआ है, और बहुत सारे जो एन जी ओज़ थे, जो रजिस्टर्ड एन जी ओज़ थे, वो स्टैचुरी फॉर्मेलिटी को निभा नहीं पाए। तो जाहिर सी बात है, तो इसका क्या हुआ परिणाम कि लगभग उन्नीस हज़ार, उन्नीस ही हज़ार है ना जी, उन्नीस हज़ार तुम्हारा जो एन जी ओज़ था उसका सर्टिफिकेट, उसका जो रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया। तो इस, इसमें कोई गुनाह नहीं है, क्योंकि स्टैचुरी कंप्लायंस नहीं करोगे आपको तो आपका जाएगा कैंसिल होगा। तो कहने का मतलब सुप्रीम कोर्ट का 2022 का जो जजमेंट है वो गवर्नमेंट के फर्म में ही गया है, और एन जी ओज़ में प्रॉब्लम है, बात समझो, एन जी ओज़ में प्रॉब्लम है। हम ये भी समझते हैं कि एन जी ओज़ बहुत इंपॉर्टेंट है डेमोक्रेसी के लिए, उसका वर्किंग बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए सरकार यदि कैंसिल करती है रजिस्ट्रेशन को, सरकार यदि लाइसेंस कैंसिल करती है, तो सरकार को प्रॉपर जस्टिफिकेशन देना चाहिए, ये हम कह सकते हैं कंक्लूजन में। बात समझ गए? आगे बढ़ते हैं, लास्ट वन देखो 28 देखो, Indian climate regions specific plans to improve climate resilience is the need of the hour. ये GS paper 3 ecology and environment, disaster and disaster management, ये तुम्हारा 28 जनवरी को आया था हिंदू पेपर में। मामला क्या है देखो, I M D Indian meteorological department, जितना भी देखते हो ना तुम लोग, अभी वर्षा होगा कब होगा नहीं होगा, सब हमारा I am D देखता है, बहुत बड़ा संस्था है। और 150 साल हो गया इस संस्था का, यानी कि ब्रिटिश काल में ही स्टार्ट हुआ था ये।
समझे, इसका जेनेसिस ब्रिटिश ने ही दिया था। अब ब्रिटिश कोई भी संस्था को बनाएगा तो अपना वेस्टेड इंटरेस्ट के लिए, अपना स्वार्थ के लिए, रेलवे बनाया अपना स्वार्थ के लिए, जो भी चीज़ किया ब्रिटिश ने अपना स्वार्थ के लिए ही किया है, है ना। तो देखो यहाँ पे जो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है हमारा, हाँ, ये कॉलोनियल टाइम का है, और ये इसलिए बनाया था ताकि जो साउथ ईस्ट मानसून का जो मिस्ट्री है, उस समय तो साइंस उतना अवेयर नहीं था, उतना ज़्यादा टेक्नोलॉजी नहीं आया था, तो हो क्या रहा साउथ ईस्ट मानसून में, समझे, सॉरी साउथ वेस्ट मानसून में हो क्या रहा है, किस तरह ये आता है, क्या इसका पैटर्न है, उसको समझने के लिए आईएमडी बनाया गया था 150 साल पहले, समझे। तो देखो ये यूपीएससी पूछ लेगा तुम लोग से, जब 150 इयर्स हो रहा है आईएमडी का तो क्वेश्चन तो बनता है आईएमडी के ऊपर, बात समझे ना। इसी तरह सेंटेनरी ईयर सब पूछता है, गोल्डन जुबली सिल्वर जुबली वाला ईयर पूछेगा। नंबर वन पॉइंट क्यों बनाया है, तो वही साउथ वेस्ट मानसून का मिस्ट्री को सॉल्व करने के लिए। देखो ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन को केवल मतलब था अपने रेवेन्यू से, ठीक है, अपने पैसे से। क्योंकि देखो <clears throat> जब हार्वेस्टिंग हो रहा है, जब एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस हो रहा है, तो एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस में यदि रेनफॉल हो गया, कोई बहुत बड़ा क्लाइमेट वेगरीज हो गया तो इम्पैक्ट पड़ेगा, तो इसको पहले ही पता चल जाए। अभी भी क्लाइमेट जो एक्सपर्ट है पहले ना बता देते कि ये होने वाला, वर्षा होने वाला, अपना उस हिसाब से काम कर लीजिए। तो ये चूंकि रेवेन्यू से कंसर्न था, इसको पहले ही पता चल जाना चाहिए कि मानसून का असर हार्वेस्ट पे क्या पड़ेगा, है ना, विंड, रेन, सनशाइन, ये सब चीज़ पता चल जाए, है ना, ड्रॉट कब होगा, टोरेंशियल रेनफॉल कब होगा, तो उस हिसाब से ये खेती और अच्छे से कर पाएगा और रेवेन्यू ज़्यादा कमा पाएगा। तो ब्रिटिश का ये इंटरेस्ट था student. Over a period of decades, दस साल में क्या हुआ देखो, IMD has collected massive meteorological data. आप देखो कितना, 150 साल हो गया जी, 150 साल हो गए तो कितना डेटा होगा इसके पास, है ना। अब इसके पास डेटा होगा तो वो डेटा से हम बहुत कुछ समझ पाए कि साउथ ईस्ट मानसून किस तरह बिहेव कर रहा है। तो यहाँ पे देखो नीचे लिखा गया है कि south east, south west monsoon के वजह से ही भारत में लगभग 76% एनुअल रेनफॉल होता है और 11% जो होता है वो नॉर्थ ईस्ट मानसून की वजह से होता है, जो रिट्रीटिंग मानसून है, जो लौट के आता है नीचे, और जिसकी वजह से तमिलनाडु में बहुत वर्षा होता है, वही लास्ट में नवंबर दिसंबर में, जानते हो तुम लोग, याद है ना। हाँ, आगे देखो यहाँ पे, तो what are the findings of the C C C E E W with regard to monsoon trends during the past four decades. अब सी ई ई डब्ल्यू क्या है, तो नीचे देखो वहां पे लिखा गया है council on energy environment and water, ठीक है, ये एक संस्था है स्टूडेंट, समझा, I am D का ही एक संस्था कह सकते हो, जिसने पता किया है कि ये 40 साल में, ये फोर डिकेड्स में रेनफॉल का क्या पैटर्न रहा है सब रीजनल लेवल पे, एकदम पूरा डिटेलिंग है ये। तो अब डिटेलिंग देखोगे तो समझ में आ जाएगा क्या क्या हुआ है। देखो नंबर वन पॉइंट देखो, पहले तो उससे पहले हेडलाइंस देखो, regional variation is the real concern. देख रहे हो ना, रीजनल वेरिएशन का मतलब क्या है? देखो अब गूगल में देखोगे तो बोल देगा कि बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट में बारिश हुआ, मत देखोगे कि बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट में एक ही जगह बारिश हुआ, बाकी जगह बारिश ही नहीं हुआ। बहुत सारे तहसील, वही ब्लॉक, जो ब्लॉक लेवल होता है ना, तहसील तालुक जिसको बोलते हैं, जानते हो ना, तहसील लेवल, ब्लॉक लेवल, तो बहुत सारा ब्लॉक में बारिश ही नहीं हुआ, एक डिस्ट्रिक्ट में बारिश हुआ, हम बोल देने के बारिश हुआ। तो इसने क्या किया कि तहसील लेवल तक जाके रिसर्च किया है, मतलब ब्लॉक लेवल पे, ब्लॉक लेवल आपका एक्यूरेट होगा डेटा, क्योंकि ब्लॉक लेवल मतलब क्या है, छोटा एरिया को लेकर चलेगा वो। आ रहा है समझ में ना? तो देखो नंबर वन देखो, monsoon rainfall is increasing in more than half. हाँ बढ़ा है, देख रहे हो ना, increasing in more than half. और 55% ऑफ इंडिया रफली 4400 तहसील, तालुक या फिर ब्लॉक्स। कहने का मतलब जो मानसून रेनफॉल है वो बढ़ा है, यानी कि 100% ब्लॉक्स है तो उसमें 55% में बढ़ा है, समझे, 55% ब्लॉक में बढ़ा है मानसून रेनफॉल, नंबर वन। अब वेरिएशन अबाउट 11% ऑफ देम, मगर ये 100% में 11% जो है वहां पर रेनफॉल घटा है। इन those tehsil about 68%, यानी कि लगभग 70% experience reduce rainfall in all four monsoon month. अब बताओ इसमें से स्टूडेंट लगभग 70% है जहां पे तुम्हारा 4 मंथ में जो रेनफॉल मिलना चाहिए वो घटा है, जबकि लगभग 90% showed a decline during the June and July. जून और जुलाई मेन टाइम है ना मानसून का, साउथ वेस्ट मानसून का, तो लगभग देखो 90% को तो मिला ही नहीं ठीक से, और इसका असर डायरेक्ट खरीफ क्रॉप से पड़ने वाला है। जानते हो ना खरीफ क्रॉप्स का मतलब मानसून क्रॉप्स। तो यानी कि ये तुमको डिटेलिंग दे रहा है कि नीचे लेवल में क्या दिक्कत है, सब रीजनल लेवल में ठीक नहीं है, ऊपर में तुमको दिखेगा कि रेनफॉल बहुत आया, मैं जब नीचे जाकर एनालाइज करोगे, नीचे जाकर जब तहसील का डेटा देखोगे तुमको पता चला कि बहुत सारे तहसील में तो बारिश ही नहीं हुआ, वहाँ तो बहुत ज़्यादा ही लैग है। नंबर वन पॉइंट। दूसरा पॉइंट देखो, thirty percent of Indian districts witness several years of deficit rainfall. बताओ लगभग तीस परसेंटेज हमारा भारत का डिस्ट्रिक्ट्स है जहाँ पे बारिश हुआ ही नहीं ठीक से, डिफिसिट रेनफॉल है, यानी कि बारिश हुआ नहीं ठीक से। Thirty eight percent many years of excessive, thirty eight percent ऐसा है कि तुम्हारा जहाँ पे बहुत ज़्यादा ही बारिश हुआ है, एक्सेसिव रेनफॉल हुआ है। अब यहाँ पे देख लो, जैसे कुछ तहसील राजस्थान का है, गुजरात का है, सेंट्रल महाराष्ट्र का है, कुछ तुम्हारा तमिलनाडु का है, जो कि हिस्टोरिकली बहुत ड्राई रहते थे। ड्राई मतलब क्या कि यहाँ वर्षा नहीं होता था। मैं देखो ये यहाँ पे भी वर्षा होना शुरू हो गया, वेटर होना शुरू हो गया, तो हम कह सकते हैं क्लाइमेट चेंज का मे भी इम्पैक्ट होगा, समझ रहे हो ना। तो यहाँ पे ये ड्राई वाला एरिया, यहाँ पे वर्षा उर्षा नहीं होता था। देखो अभी वो भी वेटर होना शुरू, यानी कि वो भी तुम्हारा अब वहाँ पे भी बारिश होना शुरू हो गया।
चौथा नंबर देखो बाबू, north east monsoon rain has increase by more than ten percent, यानी कि एक डिकेड में देखोगे, ये डिकेड में 2012 से लेकर 2022 तक देखोगे, ये टेन डिकेड टेन ईयर्स में, तो जो हमारा नॉर्थ ईस्ट मानसून था, जो रिट्रीटिंग मानसून है बच्चे लोग, ठीक है, वो दस परसेंट बढ़ा है। In approximately eighty percent of tehsil in Tamil Nadu, देखो तमिलनाडु पे डायरेक्ट अटैक होगा इसका तो, है ना, अस्सी प्रतिशत तो तुम्हारा तमिलनाडु में, फोर्टी फोर परसेंट तेलंगाना में और थर्टी नाइन परसेंट तुम्हारा आंध्र प्रदेश में। तो देखो यही निकाला है, ये देखो ये सी ई ई डब्ल्यू यानी council of energy environment and water, इसने ही तुम्हारा अभी चालीस साल का डेटा निकाल के दिया है और भी सब डिविजनल लेवल पर दिया है, तहसील लेवल पे बताया है कि तहसील लेवल पे क्या इंपैक्ट पड़ रहा है, क्या किस लेवल पर रीजनल वेरिएशंस हैं। यहाँ पे देखो, अब देखो जहाँ तक सवाल है भारत में, तो भारत में जानते हो प्रत्यूष और मिहिर है सुपर कंप्यूटर, है ना, तो हमारे पास हाँ और बढ़ाने की जरूरत है। देखो six point eight petaflop super computer हमारे पास, हमारे पास दो सुपर कंप्यूटर है प्रत्यूष और मिहिर। तो हमें देखो अब तो शुरू कर दिया आईएमडी ने भी कि असेंबल मॉडल्स बताए थे ना, असेंबल मॉडल्स जहाँ पे नब्बे या पंचानवे से भी ज़्यादा, नाइन्टी फाइव से भी ज़्यादा रेनफॉल हो तो उसको ठीक से वो वो कर सके। प्रोबेबिलिस्टिक बताए थे ना, प्रोबेबिलिस्टिक मॉडल मॉडल है ये वेदर फोरकास्टिंग का, जिसको असेंबल भी कहते हैं। अब देखो ना, कुछ महीना पहले जो तमिलनाडु का ये एक डिस्ट्रिक्ट था, उसमें बहुत ज़्यादा बारिश हो गया था, तो उस समय बताया जा रहा था कि जो अभी का मॉडल है वो फेल कर जाएगा, इसलिए असेंबल मॉडल पे हमें चलना चाहिए। तो देखो आईएमडी ने शुरू कर दिया और आईएमडी के पास दो सुपर कंप्यूटर हैं। तो at present weather forecasting is quite advance but more needs to be done. बोला कि ठीक है, अभी का वेदर फोरकास्टिंग बढ़िया एडवांस है, मगर और भी कुछ करने की ज़रूरत है। एडवांस होने के बावजूद भी तो हम तो फेल कर जा रहे हैं, इसलिए असेंबल मॉडल को लेकर चलना पड़ेगा फर्स्ट। देखो आईएमडी के पास 35 एडवांस डॉपलर वेदर रेडार्स है, मैं ये और बढ़ाने की ज़रूरत है, कम से कम 80 और 100 करने की ज़रूरत है, बात समझे ना। और अभी हम क्या करते हैं, अभी हम क्वांटिटी प्रिसिपिटेशन एस्टिमेशन करते हैं, वहाँ हमें कौन सा मॉडल पे जाना चाहिए, असेंबल मॉडल पे जाना चाहिए। बात समझ गए स्टूडेंट, आगे जाओ। तो रीजन स्पेसिफिक प्लान्स, इसलिए हमें रीजन बेस्ड चाहिए, हमें डिस्ट्रिक्ट वाइज नहीं, हमें एरिया वाइज नहीं, हमें रीजन बेस्ड चाहिए, ताकि हम सटीक इंफॉर्मेशन फार्मर्स को दे सकें, क्योंकि फार्मर सबसे ज़्यादा इंपैक्टेड होता है, समझे। तो वही बोल रहा है कि इंडियन मानसून तो गजब हो गया, अब तो लॉन्ग ड्राई स्पेल्स है ना, अब लंबा समय तक सूखा रहेगा, फिर अचानक बारिश आ जाएगा। जब अचानक बारिश आएगा तो हर तहसील में नहीं जा रहा है, या जिस तहसील में भी जा रहा है तो वहाँ पे भी तो बर्बादी कर रहा है। तो इसलिए रीजन वाइज आंकड़ा चाहिए, रीजन वाइज डेटा चाहिए हमें, ठीक है। तो वही बोला कि देखिए जो भी हो, चाहे ग्लोबल वार्मिंग के वजह से हो रहा हो, है ना, चाहे नेचुरल वेरिएबिलिटी हो, नेचर का ये वेरिएबिलिटी हो रहा हो, यानी कि नेचुरल वेरिएबिलिटी की वजह से भी हो, हो सकता है कि यहाँ पे मानसून हो रहा हो, या फिर क्लाइमेट चेंज ग्लोबल वार्मिंग की वजह से भी हो रहा हो, ठीक है। इस पे डेट, इस पे रिसर्च चलते रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है, इस पे रिसर्च होते रहेगा। मगर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि हमें किस तरह का चाहिए, हमें रीजन स्पेसिफिक प्लान चाहिए ताकि हम क्लाइमेट रेजिलियंस पे और अच्छे से काम कर सके, समझे? नहीं तो फिर फार्मर्स फिर सबसे ज़्यादा प्रोन होगा इसमें। तो इसलिए लिखा गया स्टूडेंट लास्ट देखो, हमें क्या करना चाहिए, रीजनल और सब डिस्ट्रिक्ट फोरकास्ट करना चाहिए as compare to national ones. क्योंकि अभी हम बोलते हैं कि आंध्र प्रदेश में बारिश होगा, तेलंगाना में बारिश होगा, महाराष्ट्र में बारिश होगा, ऐसे बोल के छोड़ देते, ये नहीं चलने वाला है। हमें ये बोलना पड़ेगा कि मध्य प्रदेश, ए, महाराष्ट्र में बारिश भी होगा तो कौन सा तहसील में होगा, तहसील तक बात करना पड़ेगा। और यदि सरकार इस तरह का क-, कदम लेती है तो ये अपने आप में बहुत अच्छा कदम होगा, क्योंकि वैगरी से बचना जरूरी है और सबसे ज़्यादा जो प्रभावित होता है वो फार्मर कम्युनिटी ही प्रभावित होता है। That's it, complete.